नमस्ते विद्यार्थियों, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, छठी कक्षा के इतिहास विषय का हम अध्ययन कर रहे हैं और आपके समक्ष इतिहास विषय का सातवां अध्याय, जिसका नाम है नए धर्मों का उदय। तो इस चैप्टर का हमने अध्ययन किया और अब चलिए हम इस चैप्टर के कुछ सवालों के हल तैयार करते हैं। तो विद्यार्थियों, इसमें जो प्रश्नोत्तर हैं वो पहले फिल इन द ब्लैंक्स वाले हैं और उसके बाद शॉर्ट आंसर टाइप सवाल हैं। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं विद्यार्थियों, ये चैप्टर नंबर सेवन है और इसमें हम सभी प्रश्नों को हल करने का प्रयास करेंगे। यदि एक वीडियो में सभी प्रश्न हल नहीं होते हैं तो उसको आप दूसरे वीडियो के माध्यम से भी देखेंगे। तो चलिए हम शुरुआत तो कर ही दें। तो अब देखिए, पहला जो सवाल है वो फिल इन द ब्लैंक्स वाले सवाल हैं। विद्यार्थियों, मेरा प्रयास यह होगा कि मैं फिल इन द ब्लैंक्स वाले जो सवाल हैं उनके भी मैं स्पष्ट उत्तर दूं और उनका भी यदि शॉर्ट आंसर टाइप प्रश्न आपके समक्ष आता है तो उसका आप जवाब लिख सकें। तो चलिए, आपके समक्ष पहला सवाल है जो फिल इन द ब्लैंक्स वाले हैं कि महावीर जैन धर्म के कौन से तीर्थंकर थे, यानी कि संख्या में वो पहले थे, दूसरे थे, तीसरे थे या फिर तेईसवें या चौबीसवें थे। आपको विद्यार्थियों पता है कि जैन धर्म में कुल चौबीस तीर्थंकर हुए हैं और तीर्थंकर को विद्यार्थियों हम लोग अरिहंत भी कहते हैं। याद रखिएगा यह नाम अरिहंत, या फिर हम जिनेंद्र भी कहते हैं। तो जैन धर्म में तीर्थंकर उन 24 व्यक्तियों को कहा जाता है जिन्होंने अपने तप से आत्मज्ञान प्राप्त किया। तो कुल 24 तीर्थंकरों का नाम आपको याद रखना जरूरी नहीं है विद्यार्थियों, लेकिन कुछ नामों को आप याद रखेंगे, जैसे कि पहले अरिहंत यानी कि पहले तीर्थंकर थे ऋषभदेव जी, दूसरे अजीतनाथ जी, तीसरे संभवनाथ जी, और इसी तरह से चौथे, पांचवें, छठे, सातवें, है ना, और आगे चल कर के इक्कीसवें जो तीर्थंकर हुए उनका नाम नेमीनाथ जी है। इन्हीं नेमीनाथ जी का जो मंदिर है वो राजस्थान के माउंट आबू में है, जिसको हम लोग दिलवाड़े के मंदिर कहते हैं। वहाँ पे आदिनाथ जी का भी मंदिर है और नेमीनाथ जी का भी मंदिर है। बाईसवें तीर्थंकर हैं अरिष्ट नेमी जी, तेईसवें हैं पार्श्वनाथ जी और चौबीसवें हैं कौन विद्यार्थियों? महावीर स्वामी। तो आपका जो सवाल है कि महावीर जो हैं वो कौन से तीर्थंकर थे, तो इसका जवाब हो गया चौबीसवें तीर्थंकर। ठीक है विद्यार्थियों, अब इसी तरह से हम लोग आगे बढ़ते हैं और आपके समक्ष सवाल है कि महावीर ने अपनी शिक्षा किस भाषा में दी।
तो विद्यार्थियों, जिस युग में जो भाषा चल रही होती है, जो प्रयोग में रहती है, उसी भाषा में आप देखिएगा कि शिक्षा भी दी गई है महापुरुषों के द्वारा। तो इसमें मैं बताता हूँ आपको, एक भाषा थी विद्यार्थियों, प्राकृत भाषा। आज प्राकृत भाषा में कोई न बोलते हैं और न कहीं लिखी हुई कोई चीज़ आपको मिलेगी। लेकिन हाँ, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आज भी आप देख सकते हैं। यहाँ भी विद्यार्थियों आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, प्राकृत भाषा में वेद का कुछ हिस्सा यहाँ पे, कुछ पृष्ठ यहाँ पे है, जिसको आप ध्यान से देखेंगे तो कुछ समझ में आएगा, है ना। तो मैं आपको बताता हूँ विद्यार्थियों कि भारतीय आर्य भाषा के मध्य युग में जो अनेक प्रादेशिक भाषा में विकसित हुई, उनका सामान्य नाम प्राकृत है। फिर से सुन लीजिए, भारतीय आर्य भाषा के मध्य युग में जो अनेक प्रादेशिक भाषाएं विकसित हुई, उनका सामान्य नाम क्या है? प्राकृत है। तो ये आप जानते हैं विद्यार्थियों की भाषा जो है उसका क्रमिक विकास होता रहता है। एक युग में जो भाषा बोली जाती है, आने वाले समय में उस भाषा का रूप निश्चित रूप से बदल जाता है, है ना विद्यार्थियों। तो प्राकृत भाषा आज प्रयोग में नहीं है, लेकिन प्राकृत भाषा के बारे में आपको जानना चाहिए। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। बौद्ध धर्म के प्रवर्तक कौन थे? तो सबसे पहले आपको जानना चाहिए कि प्रवर्तक का मतलब क्या होता है। तो मैं आपको बताता हूं विद्यार्थियों, किसी काम या बात का प्रारंभ या प्रचलन करने वाले को प्रवर्तक कहा जाता है। यानी कि जिसके द्वारा किसी काम की शुरुआत की जाती है उसे प्रवर्तक हम कहते हैं। तो विद्यार्थियों, गौतम बुद्ध जो हैं वो बौद्ध धर्म के प्रवर्तक हैं। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। आपके समक्ष अगला सवाल है, गौतम बुद्ध के गृह त्याग की घटना को क्या कहा जाता है या क्या कहा गया है? तो विद्यार्थियों, इसके लिए एक शब्द है महाभिनिष्क्रमण, है ना, महाभिनिष्क्रमण, है ना। तो यहाँ पे आप एक चित्र देख सकते हैं विद्यार्थियों। इस चित्र में आप देख सकते हैं कि गौतम बुद्ध जब 29 वर्ष की अवस्था में अपने घर को छोड़ करके जा रहे होते हैं, देखिए उनकी पत्नी और उनका जो पुत्र है वो किस प्रकार से सोए हुए हैं और उनको वो त्याग करके अपने घर से जा रहे हैं, है ना। तो ये बौद्ध साहित्य में और बौद्ध धर्मावलंबियों के बीच महाभिनिष्क्रमण शब्द जो है, इसकी बहुत आस्था है। तो चलिए हम लोग ये जानने का प्रयास करें कि महाविनिष्क्रमण क्या है है ना? तो महाभिनिष्क्रमण का अर्थ है महात्मा बुद्ध का गृह त्याग, है ना? महाविनिष्क्रमण का क्या अर्थ है? महात्मा बुद्ध का गृह त्याग। यहाँ पे आप इस चित्र को भी देख सकते हैं। ऐतिहासिक ग्रंथों में बुद्ध के गृह त्याग की घटना को महाविनिष्क्रमण शब्द से संबोधित किया गया है। ठीक है विद्यार्थियों, अब आगे बढ़िए और देखिए आपके सामने अगला शब्द है, अगला सवाल है, निर्वाण का अर्थ जन्म और मृत्यु के चक्र से फिर खाली स्थान है। यानी कि हमारे लिए जो महत्वपूर्ण शब्द है वो कौन सा शब्द है? निर्वाण शब्द, है ना? तो निर्वाण शब्द का यहाँ क्या अर्थ है? तो निर्वाण शब्द का अर्थ होता है विद्यार्थियों मुक्ति, है ना? कि जन्म और मरण के जो चक्र से मुक्ति मिल जाना, इसी को हम लोग कहते हैं निर्वाण। ठीक है विद्यार्थियों, अब हम आगे बढ़ते हैं आपके सामने। अब देखिए सही मिलान करने वाले सवाल हैं, तो इनको भी हम लोग शॉर्ट आंसर के तौर पर नहीं बल्कि इसको भी हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। तो इसमें आप देख सकते हैं विद्यार्थियों कि आपका जो चैप्टर है उसमें दोनों ओर कुछ शब्द दिए हुए हैं, तो इन शब्दों में से जो उचित मेल है उसे हमें मिलाना है। ठीक है विद्यार्थियों, तो इस तरफ बाईं ओर देखिए वहाँ लिखा हुआ है बुद्ध का जन्म। तो बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? बुद्ध का जन्म हुआ था कपिल वस्तु में, है ना? तो हम लोग ये जानने की इच्छा तो जरूर होगी आपको विद्यार्थियों की कपिल वस्तु कहाँ है, है ना? तो मैं आपको बताता हूँ, कपिल वस्तु शाक्य गण की राजधानी थी। यह स्थान अभी नेपाल में है, है ना? गौतम बुद्ध से घनिष्ठ संबंध होने के कारण इस नगर का बौद्ध साहित्य और कला में प्रचुरता से चित्रण हुआ है। तो काफी श्रद्धा से कपिल वस्तु का नाम लिया जाता है। ठीक है, तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। अब आपके सामने देखिए महावीर का जन्म स्थान, तो इसके साथ हमने सुमेलित किया है कुंडग्राम। तो आपको ये भी जानने की इच्छा होगी विद्यार्थियों की कुंडग्राम कहाँ पे है। तो कुंडग्राम जो है वो हमारे राज्य झारखंड के पड़ोसी राज्य, जिसको हम लोग बिहार के नाम से जानते हैं, और जो झारखंड राज्य बना है वो बिहार राज्य का ही एक पहले हिस्सा था, है ना। तो कुंड ग्राम बिहार राज्य के वैशाली जिला में स्थित एक गांव है। भगवान महावीर की जन्मस्थली होने के कारण जैन धर्म के मतावलंबियों के बीच वैशाली एक पवित्र स्थल है। तो इसको आप ध्यान से देख सकते हैं विद्यार्थियों, यहाँ पे आपको कुंड ग्राम जो है वहाँ वहाँ का वहाँ का जो एक स्तूप है वो भी दर्शाया गया है, है ना। तो कुंड ग्राम कहाँ पे है? बिहार राज्य में है। किस जिले में है? तो वैशाली जिले में है और वो एक गांव है, है ना। और भगवान महावीर यानी कि जैन धर्म के जो चौबीसवें तीर्थंकर थे, उनकी जन्म स्थली होने के कारण जैन धर्म के मतावलंबियों के बीच वैशाली क्या है? एक पवित्र स्थल है। यहाँ तक समझे होंगे विद्यार्थियों। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और ये जानने का प्रयास करते हैं कि बुद्ध का गृह त्याग यानी कि जो उनका जो महाविनिष्क्रमण था उसका प्रतीक क्या है। तो उसका प्रतीक है विद्यार्थियों घोड़ा। तो इसे हमें हमने सुमेलित किया है और इसके साथ ही साथ कुछ और चीज़ों को आप जान लीजिए कि बौद्ध धर्म में किन किन प्रतीकों का क्या मतलब है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि बौद्ध धर्म के जो प्रतीक हैं उसको कुछ इस तरह से आप समझ सकते हैं। जैसे कि बौद्ध धर्म यानी कि गौतम बुद्ध के जन्म का संबंध क्या चीज़ से है? कमल से है और सांड से है, है ना। सांड जो कि एक जानवर है, है ना। गृह त्याग का संबंध क्या चीज़ से है? घोड़ा से है। और ज्ञान प्राप्ति का संबंध क्या चीज़ से विद्यार्थियों? पीपल के वृक्ष से है। इसलिए जब कभी भी आप गौतम बुद्ध की तस्वीर देखेंगे, जब वो ज्ञान मुद्रा में रहते हैं तो सामने उनके पीछे एक पीपल का वृक्ष दिखाई देता है। और उनके निर्वाण से, निर्वाण यानी कि जो है जन्म मृत्यु के बंधन से मुक्त होना, तो उसके लिए पद चिन्ह यानी कि पैरों के चिन्ह महत्वपूर्ण हो जाते हैं। अब आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों, उपनिषद का अर्थ क्या है? तो इसको सुमेलित किया गया है। उपनिषद का मतलब होता है समीप बैठना यानी कि नज़दीक बैठना, है ना। तो चलिए आपके सामने मैं एक सवाल रखता हूँ, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन, कि उपनिषद क्या है, है ना। तो चलिए, उपनिषद का अर्थ क्या होता है? उपनिषद का अर्थ होता है ब्रह्म विद्या की प्राप्ति के लिए गुरु के पास जाकर बैठना, है ना। तो भारत के समस्त दार्शनिक विचारधाराओं का स्रोत उपनिषद को माना जाता है। उपनिषद को वेदांत भी कहा जाता है। उपनिषदों की कुल संख्या जो है वो 108 है। तो विद्यार्थियों, यहाँ तक तो आप समझ गए होंगे, मुझे नहीं लगता है कि इसमें आपको कोई तकलीफ होगी, है ना।
तो इसी तरह से आपका प्रयास होना चाहिए कि आप कुछ प्रश्नों के हल अपने से भी करें। अब जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन यानी कि फिल इन द ब्लैंक्स और सुमेलित वाले जो सवाल हैं, उसमें अंतिम है बौद्ध धर्म के त्रिरत्न। तो बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हम लोग कहते हैं बुद्ध को, संघ को और धम्म को, है ना। आप जानना चाहेंगे विद्यार्थियों कि बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या है? तो बौद्ध धर्म में त्रिरत्न है बुद्ध, धम्म और संघ। इसको थोड़ा समझ लीजिए। बुद्ध का मतलब जागृत एवं अनंत ज्ञानी पुरुष, ठीक है। बुद्ध का मतलब क्या हुआ? जागृत एवं अनंत ज्ञानी पुरुष। धम्म का मतलब हुआ बौद्ध धर्म की शिक्षाओं को धम्म कहते हैं। और तीसरा है क्या विद्यार्थियों? संघ, है ना। बौद्ध धर्म में बौद्ध भिक्षुओं और बौद्ध उपासकों के संगठन को संघ कहते हैं। तो ठीक है विद्यार्थियों, जो आपके सुमेलित करने वाले सवाल और फिल इन द ब्लैंक्स वाले जो सवाल थे उनको मैंने शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में भी कन्वर्ट करके आपको बताने का प्रयास किया। अब इस चैप्टर के जो कुछ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन हैं, जिसमें कि आपको दो तीन वाक्यों में जवाब देना है या कम से कम पाँच वाक्य लिखना है, उसे मैं अलग वीडियो से के माध्यम से आपके समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगा। तो विद्यार्थियों, मैं बार-बार ये बात आपके समक्ष दोहराता हूँ कि आप पाठ्यपुस्तक से दूर नहीं होंगे और हमेशा आपका प्रयास ये होना चाहिए कि आप जब कभी भी वीडियो देख रहे हों तो पाठ्यपुस्तक आपके समीप रहना चाहिए, पाठ्यपुस्तक को ज़रूर देखेंगे। अभी जो अभ्यास के प्रश्न मैंने आपके समक्ष हल करने का प्रयास किया, ये सभी आपके इतिहास पाठ्यपुस्तक के पृष्ठ संख्या इकहत्तर पर उपलब्ध हैं। ठीक है विद्यार्थियों, और इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। जय हिंद विद्यार्थियों, जोहार विद्यार्थियों।